Hello friends, Monica ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं दाल तड़का। ढाबा स्टाइल दाल तड़का आज हम बनाकर तैयार करेंगे और काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट आता है। आप घर पर बिल्कुल ढाबे स्टाइल दाल तड़का बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो आज हम बहुत ही इजी तरीके से इसे तैयार करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। काफ़ी कम समय में आपकी यह दाल तड़का बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर एक कटोरी दाल। यहाँ पर हमने तुअर की दाल का यूज़ किया है। आप चाहे तो इसमें मसूर की दाल, तुअर की दाल और चने की दाल भी मिक्स कर सकते हैं। इसे अरहर की दाल भी कहा जाता है। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी तुअर दाल का यूज़ किया है। इसे हम अच्छे से धोकर वो पंद्रह मिनट के लिए गला देंगे। यहाँ पर मैंने एक कटोरी दाल को धोकर और पंद्रह मिनट के लिए गला दिया था। साथ ही मैंने इसे कुकर में अच्छे से बॉईल कर लिया था। तो अगर आप चाहें तो कुकर में बॉईल करते समय इसमें नमक और हल्दी पाउडर ऐड कर सकते हैं। मैंने बिना नमक और हल्दी के यहाँ पर इसे बॉईल किया था। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे पास जब भी बॉयल दाल रखी हो तो आप इसे तुरंत ही तैयार कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर मैंने गैस को ऑन कर दिया है और सबसे पहले लिए कढ़ाई। आप कोई सा भी पैन या कढ़ाई या तपेली का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो चम्मच ऑयल ऐड किया है और साथ ही मैंने एक चम्मच घी का यूज़ किया है। दाल तड़का अक्सर घी और तेल दोनों को मिक्स करके ही बनाई जाती है। तो यहाँ पर हमने तेल और घी दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ ही हमने इसे अच्छे से गर्म कर लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को अच्छे से तड़क जाने देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर बारीक कटी आठ से दस लहसुन की कलियाँ इसमें ऐड कर दी है। साथ ही एक पिंच मैंने यहाँ पर ऐड किया है हींग पाउडर। साथ ही मैंने यहाँ पर दो खड़ी लाल मिर्च पाउडर का इसमें यूज़ किया है। काफ़ी अच्छा टेस्ट इसका आ जाता है। और लहसुन आप अगर स्किप करना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी साइज़ का प्याज, जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। तो यहाँ पर प्याज को हम इस अच्छे से भून लेंगे। चलाते हुए अच्छे से भूनना ही, ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर हमें यहाँ पर नहीं करना है। साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च का कलर इसमें काफ़ी अच्छा आता है। तो अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है, किसी भी तरह की लाल मिर्च का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और चुटकी भर गरम मसाला। तो यहाँ पर हम अच्छे से सभी मसालों को भून लेंगे। चलाते हुए हमें सभी मसालों को अच्छे से भून लेना है। लगभग हमारे सारे मसाले यहाँ पर भून गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ी साइज़ के टमाटर, जिसे मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था। अच्छे से इन्हें थोड़ा सा भून लेना है, ज़्यादा मैशी हमें यहाँ पर नहीं करना है। साथ ही मैंने एक बड़ी हरी मिर्च के छोटे-छोटे पीसेस इसमें ऐड कर दिए हैं। इसे भी हम अच्छे से चलाकर भून लेंगे।
दाल तड़का हम यहाँ पर बना रहे हैं, वह भी ढाबे स्टाइल, तो सभी मसाले इसी तरह से इसमें ऐड होंगे। काफ़ी अच्छा इनका टेस्ट आता है। घर पर ही आपकी ढाबे स्टाइल दाल बिल्कुल बनकर रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर सारे मसाले भुन गए हैं। अब हमें इसमें बॉईल की हुई दाल को ऐड कर लेना है। सारी बॉईल की हुई दाल को हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही अच्छे से इसे हिला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है बघार को और दाल को, ताकि बघार और दाल हमारे अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए काफ़ी अच्छा कलर हमारा दाल का आया है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। साथ ही आप अपने अनुसार कंसिस्टेंसी जो है दाल की वह मेंटेन कर सकते हैं। अगर आप थोड़ी पतली दाल खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दाल में अच्छे से उबाली आ गई है और काफ़ी अच्छी तरीके से हमारी दाल बनकर रेडी हुई है। अभी हम इसमें आगे और एक तड़का लगाएंगे, तो उसके पहले हम इसमें आने देंगे अच्छे से बॉईल। तो यहाँ पर मैं नमक ऐड कर दूँगी क्योंकि मैंने बॉईल करते समय भी नमक नहीं ऐड किया था। तो यहाँ पर मैंने दाल में अच्छे से नमक ऐड कर दिया है और इसे चलाकर दो से तीन उबाली हम इसमें आने देंगे। तो यहाँ पर दो से तीन उबाली आ गई है और हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर देंगे यहाँ पर, और इसे हम गैस पे से उतार कर साइड में रख देंगे। अब आती है इसमें एक शानदार तड़का लगाने की बारी। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देंगे और यहाँ पर हमने लिया है एक पैन। आप कोई भी तपेली या कढ़ाई ले सकते हैं। उसमें मैंने एक चम्मच घी ऐड किया है। घी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच जीरा और दो खड़ी लाल मिर्च। साथ ही इसमें टेस्ट इन्हेंस करने के लिए हम डालेंगे आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। तो इस तड़के को अच्छे से तड़क जाने देना है और अब हमें इसे ऐड करना है हमारी दाल के अंदर। तो यहाँ पर मैंने पकी हुई दाल जो हमने फ्राई की थी उसमें इस तड़के को ऐड कर दिया है। साथ ही इसे अच्छे से मिला लेना है ताकि तड़का और दाल हमारी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर हमारा दाल तड़का बनकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे मेरी आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच जाए। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप किस स्टेट से मेरी रेसिपी को देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपके लिए और भी नई नई रेसिपीज़ लाती रहूँगी। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए।